असलाम वालेकूं रमतुल्लाहियर बरकाता हूँ हेलो गाइस आज मैं आपके लेकर आई हूँ चटपटी सी भेल पूरी की रेसिपी आज हम आपको दो तरह की भेल बना कर दिखाएंगे गिल्ली और सुखी भेल बिल्कुल स्ट्रीट स्टाइल में ये भेल हम बच्चे और बड़ो दोनों को भौत ही पसंद आएगी और इसे बनाना भी भौत ही असान है रेसिपी बनाना शुरू करने से पहले आप अगर हमारे चनल पर पहली बार विजिट कर रहे हो तो प्लीज हमारे चनल को सब्सक्राइब कर दिजेगा और वीडियो को प्लीज फुल वाच करिएगा तो चलिए गाइस अब हम बेल पूरी बनाना शुरू करते हैं बेल बनाने के लिए हमने दो कप कुर्मूला ले लिया है मैं एड करेंगे हम कटा हुआ प्यास बरी कटा हुआ टमाटर बरी कटी वी हरी मिर्च बरी कटा हुआ हरा धनिया अब हम इसमे एड करेंगे 3 टेबल स्पून भूनी हुई मसाले वाली डाल आप सबी इंग्रिडियन्स आपके हिसाब से कम्या दादा एड कर सकते हो गाइस इस फेल बनाने के लिए कोई भी मैजिर्मेंट की दरवत नहीं है गाइस अब अपने हिसाब से आड कर सकते हो अब इसमे रोस्ट की हुआ मुंपली ay ul इसमे एड करेंगे थोड़ा सी फटाना इसमे आड करेंगे थोड़ा सी चाट मसाला के लाल मीच पाउडर थोड़ा सी नामाक और बॉयल किया हुआ आलू गाईस यह बिलकुर स्ट्रेट स्टाइल में बनेगा आपका भेल आप इस भेल को ज़रूर ट्राई करिएगा तो इसमें आट करेंगे बारिक सेव तो इसमें आट करेंगे एक टेबर स्पून निम्मू का रस लेते है इसमें एक सूकी पाप्टी लगा देंगे लग रही है ना बिलकुर स्ट्रेट स्टाइल भेल पूरी हमारी यह टेस्ट में भी बिलकुर स्ट्रेट स्टाइल भेल पूरी जैसी हमारी बनी है बेल पूरी अब हम गिल्ली भेल बना लेते हैं गुली भेल बनाने के लिए भी हमने दो कप कुरमूरा लिया है? इसमें अध करेंगे रोस्टेट मुंपली, अपर इसमें अध करेंगे भुनी भी मसाले अली डाल, बरिक सेव, इसमें अध करेंगे कटा हुआ कांदा, खटी भी हरी मिल्च, अटा हुआ टमाटर, अटा हुआ हरा दिन्या की पत्ती, बोईल किया हुआ आलू, बोईल किया हुआ आलू आप्शन है गाईस, आप चाहे तो एड करिएगा ने तो स्किप करती जेगा, इसमें आड करेंगे फ़ेसी नमक, फिर लाल मिल्च पाउडर, चाट मसाला, इसमें आड करेंगे खटी मिटी इमली की चटनी, खटी मिटी इमली की चटनी की रेसेपी हम आने आले वीडियो में आपके साथ शेयर करेंगे, और हरी चटनी, इसमें आड करेंगे तो से निम्मू का रस, अब हम इन सभी चीतों को अच्छे से मिक्स कर गाइस अब सभी इंग्रिडियम्स को इसमें भी अपने सबसे एड़ कर सकते हो कमियो धाड़ा भेल में से बहुत अच्छी खुछ भुआ रही है और मेरा मुझ से पानी आ रहा है इसमें हम और थोई खटी मिटी चट्मी एड़ करेंगे तो अच्छी से मिला लेंगे जू बीच में और स्ट्रीट में जिस्ता से भेल मिलती है भेल उससे भी जादा टेस्टी भेल आप घर पर इजी लिबाना सकते हो अब हमारी गिली भेल भी रेड़ी हो गई है अब हम इसे भी सर्फ कर लेंगे गाइस हमने हरी चट्मी का वीडियो हमारी चैनल पर डाला हुआ है हम चट्मी का लिंक जो आपको आई बटन में दे देंगे आप चाहे तो हाँ से देख सकते हो खटी मिटी चट्मी के रेसिपी का वीडियो आपको बहुत जल्दी मिल जाएगा स्ट्रीट में बेल हमें इस तरह से पूड़े में बान कर दिया जाता है तो लीजे गाइस हमारी सूकी और गिली दोनों बेल रेड़ी है मेरी बेहन टेस्ट करके आपको बताएगी हमारी बेल कैसी बनी है आस्या टेस्ट करके बताओ कैसी बनी है बेल आस्या कैसी बनी है गिली बेल बहुत टेस्टे बनी है अभी सूकी बेल टेस्ट कर आस्या दोनों बेल टेस्टे मनी है आप भी इस चटपटी सी भेल की रेसिपी को जरू ट्राइ करिएगा गाइस और वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर दिजेगा और वीडियो को अपने फ्रेंस और फैमिली की से शेर कीजेगा थाइंक यू फॉर वाचिंग अल्ला हाफीज